Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren बोलते बोलते क्या बोल गए। वैसे तो राष्ट्रवादियों को चूहे बोलना, जनता के द्वारा चुने गए लोगों को चूहे बोलना, ये तो एक बात है। वैसे उनको Santhal Pargana में जो बांग्लादेशी घुसपैठी घुसकर अतिक्रमण करते हैं, कब्जा करते हैं, लैंड कब्जा लेते हैं, जिस पर तो हाईकोर्ट ने बोला है, उस पर उनको कुछ नहीं बोलना क्योंकि वोट बैंक का मामला है। और देखिए बोलते बोलते कहते हैं कि देखिए झारखंड में तो कुछ नहीं हुआ है डेमोग्राफिक चेंज, जो हुआ है वो पश्चिम बंगाल में हुआ है। पश्चिम बंगाल में सरकारें किसकी रही है? भाजपा की तो सरकार रही नहीं है, वहां पर लेफ्ट और लेफ्ट के बाद तृणमूल कांग्रेस की। तो स्वीकार लिया है कि बंगाल में जो ममता दीदी द्वारा शासित और लेफ्ट द्वारा शासित रहा है, वहां पर तो डेमोग्राफिक चेंज हुआ है। मतलब कि इंडी अलायंस का ही एक घटक दल दूसरे इंडी अलायंस के घटक दल पर निशाना साध रहा है। और यही है, no mission, no vision, no common part, only ambition और अपना अपना कंफ्यूजन, अपना अपना करप्शन। और अब इसीलिए वेस्ट बंगाल पर हमला किया है। अब ये जानबूझकर किया है या गलती से निकला है, ये तो वही जाने, पर सच बात तो निकली है कि डेमोग्राफिक चेंज पश्चिम बंगाल में हुआ है। पर सवाल ये है कि झारखंड में भी हो रहा है और इसके ऊपर हाई कोर्ट ने मुहर लगाई है और इस पर बोले hemant soren जी।